हम बनाएंगे मुंबई स्पेशल Vada pav और फ्राई मिर्च, जो कि दिल्ली में भी बहुत वायरल हो रहा है आजकल Vada pav. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने 250 ग्राम बेसन लिया है, आधी चम्मच हल्दी ली है, आधी चम्मच लाल मिर्च लेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हमें इसका घोल बनाना है। घोल में कोई भी गुठली या गांठें नहीं रहनी चाहिए, स्मूथ सा हमें बैटर बनाना है। ये देखिए, जितना हम अपने बेसन को फेंटते हैं उतना अच्छा हमारे वड़े बनते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमें बनाना है। अब देखिए, हमने उबले हुए आलू लिए हैं छील के, इनको हम मैशर से मैश कर देंगे। देखिए, आलू मैश हो चुके हैं। अब एक कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल चढ़ाया है। सबसे पहले मैं इसमें मिर्च को फ्राई कर लेती हूँ। देखिए, इस तरीके से मिर्च को डाल के आप फ्राई कर सकते हो तेल में। मिर्च फ्राई हो चुकी है। अब उसी तेल में मैं हींग डालूंगी आधी चम्मच, एक चम्मच धनिया के दाने डालूंगी, साबुत धनिया मतलब, स्वाद अनुसार नमक डालूंगी, हल्दी डालूंगी, धनिया पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च डालेंगे। अच्छे से अपने मसाले को भूनकर जो हमने आलू को मैश किया था वो हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। देखिए कितना चटपटा हमारा आलू का मसाला बन रहा है ये। देखिए इसमें कड़ी पत्ते भी डाल देंगे। ये देखिए आलू का मसाला बनके तैयार है। अब इस तरीके से हम इसकी गोल गोल बॉल बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए बेसन का घोल भी देखिए बनके हमारा तैयार है। जो हमने बॉल बनाई है आलू की उसको हम इसमें डिप करेंगे, अच्छे से बेसन में कोट करेंगे और गरम तेल में फ्राई कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए इनको अच्छा जब तक ये गोल्डन हो जाती है इनको फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए ये फ्राई हो चुकी हैं। ये देखिए हम इनको निकाल लेते हैं। ये देखिए वड़ा बनाने के लिए मैंने बिल्कुल वड़ा पाव वाली पाव लिया। अगर आपके यहाँ ये नहीं मिले तो आप पाव भाजी वाले भी पाव ले सकते हैं। ये देखिए इसको मैं कट करूँगी। हरे धनिए की चटनी लगाएंगे, लाल वाली मीठी चटनी लगाएंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है लेकिन इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। जो हमने वड़ा बनाया था वो रखेंगे, फ्राई मिर्च लगाएंगे और देखिए इसको इस तरीके से बंद कर देंगे और हमारा बॉम्बे स्टाइल Vada pav बनके तैयार है। देखिए एक और बना के मैं आपको दिखाती हूँ इसी तरीके से। ये देखिए, देखिए कितनी फटाफट हमारा ये बॉम्बे स्टाइल Vada pav बन गया। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।